Students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे, जहां आपको वेस्ट Bengal board से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी। तो अगर आप वेस्ट Bengal board के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। स्टूडेंट्स, आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है chemical calculation. ये chemical calculation चैप्टर का सेकंड वीडियो है। इससे पिछले वीडियो में हम लोगों ने बेसिक नॉलेज ऑलरेडी ले लिया है और बहुत सारे केमिकल्स का नाम भी हम लोगों ने जान लिया है। इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोग दो तीन क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, जिससे हम लोगों का ये चैप्टर में किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो हम लोगों को पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग ये क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं कि क्या क्वेश्चन में हम लोगों को क्या बोला जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है क्वेश्चन में कि how much quantity of limestone will be required to prepare 50 KG of quick lime. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को इस क्वेश्चन का केमिकल इक्वेशन जानना होगा। और कोई भी क्वेश्चन इस चैप्टर में सॉल्व करने के लिए अगर कोई टफ पार्ट है, हालांकि टफ नहीं है लेकिन फिर भी अगर कोई टफ पार्ट है तो वो क्या है, इक्वेशन को फ्रेम करना। ठीक है कि आखिरकार इस क्वेश्चन का केमिकल इक्वेशन क्या होगा, तो उसको कैसे फ्रेम करेंगे वो अभी हम लोग यहाँ पे समझेंगे। और एक और बात कि आप लोग अपने कॉपी और पेन को अपने साथ रखें और जिस जो जो स्टेप मैं यहाँ पे कर रहा हूँ वो सब अपने कॉपी में आप नोट डाउन करते जाइए ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो सके और दोबारा जब आप कॉपी ओपन कीजिएगा तो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ देखना है कि कौन-कौन सा केमिकल का यहाँ पे टर्म को इस्तेमाल किया गया है। तो सबसे पहले इस्तेमाल किया गया है लाइम स्टोन, और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि लाइम स्टोन CaCO3 को कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे बोला है will be required to prepare 50 KG of quick lime. कौन सा नेक्स्ट टर्म है यहाँ पे, क्विक लाइम का टर्म यूज किया गया है। और क्विक लाइम का मतलब क्या हो गया हमारा, CaO। ये हम लोगों ने लास्ट वीडियो में ऑलरेडी पढ़ लिया था, इसीलिए मैंने पिछले वीडियो में जो कि वीडियो नंबर वन था उसमें ये सब केमिकल जो है आप लोगों को अच्छे से बता दिया था ताकि आपको आगे चल के क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई दिक्कत ना आए। तो आप लोगों में से जो बच्चे ने भी वो लिख लिया होगा जो जो मैंने बताया है तो उसको अभी क्या होगा, बेनिफिट होगा क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पे इक्वेशन को फ्रेम करना होगा। अब किस तरह से इक्वेशन को फ्रेम करेंगे, तो CaCO3 से CaCO3 से हम लोगों को क्या प्रोड्यूस करना है, CaO। मतलब CaCO3 is equal to हम लोगों को क्या प्रोड्यूस करना है, CaO प्रोड्यूस करना है। इससे इसको प्रोड्यूस करना है, लेकिन इसको जब हम तोड़ेंगे तब ये प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो मतलब इसमें कुछ रिएक्शन करवाएंगे हम लोग तो हमारा ये प्रोड्यूस हो गया, लेकिन this is equal to this तो नहीं हो सकता है। यहाँ पे क्या हो रहा है, कैल्शियम एक है, कैल्शियम एक है, लेकिन यहाँ पे कार्बन नहीं है और ऑक्सीजन का दो मॉलिक्यूल नहीं है। उसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पे प्लस का सिंबल देना होगा और CO2 लिख देना होगा। ठीक है, ये किस लिए हम लोगों ने किया, ये इसलिए किया ताकि जो हमारा केमिकल इक्वेशन है वो बैलेंस हो सके।
और हर केमिकल इक्वेशन को हम लोगों को इस तरह से बैलेंस करना होगा। यहाँ पे हम लोगों को प्रोड्यूस CaO करना था, इसका मतलब कि ये लाइम स्टोन को हम लोगों को इस तरह से तोड़ना है कि हमारा CaO उससे निकल सके। तो CaO जब निकला तो इसके साथ कुछ वेस्ट भी तो हमारा निकलेगा ना। ये पूरा का पूरा जो हमारा लाइम स्टोन है इससे तो हमारा क्विक लाइम नहीं प्रोड्यूस होगा, इसमें कुछ जो है इंप्योरिटीज भी निकलेगा, कुछ एक्स्ट्रा चीज भी निकलेगा, और वो जो एक्स्ट्रा चीज यहाँ पे निकल रहा है वो क्या है, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे निकल रहा है। तो अब देखिए क्या हो रहा है कि ये केमिकल इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो गया है। यहाँ पे कैल्शियम है, यहाँ भी कैल्शियम है, यहाँ पे ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का दो मॉलिक्यूल, दोनों मिला के तीन मॉलिक्यूल। यहाँ पे भी देखिए तीन मॉलिक्यूल है, कार्बन का यहाँ एक मॉलिक्यूल है और यहाँ पे भी कार्बन का एक मॉलिक्यूल है। मतलब ये बैलेंस हो गया हमारा केमिकल इक्वेशन। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ कि अब तो केमिकल इक्वेशन मिल गया, अब हम लोग इसको सॉल्व किस तरह से करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो कि पहले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि जो भी रिएक्टेंट्स का जो हमारा मास होता है बिफोर रिएक्शन, वो क्या होता है कि प्रोडक्ट का मास होगा आफ्टर रिएक्शन। मतलब कि इसका जो हमारा निकलेगा मास वो इन दोनों के मास के सम के बराबर होगा। यही हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था। तो अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, अब हम लोग सिंपली यहाँ पे इसके मास को लिख लेते हैं कि इसका मास कितना होगा। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास क्या है, कैल्शियम है, और कैल्शियम का मास क्या दिया हुआ है, 40। ये आप लोगों को ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, ठीक है। तो कैल्शियम का मास यहाँ पे कितना है, 40, तो कैल्शियम का मास यहाँ पे 40 लिख लेते हैं। प्लस अब क्या हमारे पास कार्बन है, कार्बन का मास यहाँ पे कितना दिया हुआ है, 12, तो हम लोग 12 लिख लेते हैं। एंड हम लोगों के पास प्लस क्या है, प्लस हमारे पास ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन की जगह पे 16 लिख देंगे। नहीं, 16 नहीं लिखेंगे। क्यों नहीं लिखेंगे, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो तीन बार है, ठीक है, थ्राइस है। इसका मतलब कि ऑक्सीजन का जो मास है उसको हम लोगों को इंटू थ्री करना पड़ेगा, तब क्या होगा कि ये ओ थ्री का मास हम लोगों को निकल जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा कि क्यों मैं ऐसा कर रहा हूं। नहीं समझ में आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आप कमेंट में जाकर हमसे पूछिए, मैं कोशिश करूंगा आपका डाउट को वहां से क्लियर कर सकूं। देखिए अब क्या करेंगे कि इन तब, इन जो हमारा निकला है ये तीनों, इन तीनों को यहाँ पे प्लस कर देंगे। प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, ये 40 और 12 हमारा कितना हो जाएगा, जल्दी बोलिए, 40 और 12 हमारा हो जाएगा 52, और प्लस करने के बाद ये सोलह दूना बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि 48 यहाँ पे हमारा हो जाएगा। जब इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा हमारा, 100 ग्राम आएगा। समझ में आ रहा है 100 ग्राम यहाँ पे कैसे आया? तो हमारा क्या हो गया कि इसका जो मास निकला है वो हमारा हो जाएगा 100 ग्राम मास हो जाएगा। ओके, अब हम लोग क्या करते हैं, CaO का मास निकाल लेते हैं कि CaO का मास कितना होगा। तो देखिए Ca का हो गया हमारा 40 और प्लस O का हमारा कितना हो गया, 16 हो गया, इज इक्वल टू क्या हो गया, 56 ग्राम। अब यहां से हम लोगों का रियल गेम स्टार्ट होगा, जिससे कि हम लोगों को यह पता चल सके कि 50 केजी जो है क्विक लाइम, कितना ज्यादा लाइम स्टोन रहेगा तो 50 केजी क्विक लाइम हमारा प्रोड्यूस होगा। ठीक है, ये जो डेटा हम लोगों को मिला है, इस डेटा से हम लोगों को क्या पता चल रहा है, इस डेटा से हम लोगों को पता चल रहा है कि 56 ग्राम 56 ग्राम क्विक लाइम को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोगों को 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट या फिर यूं कहें कि 100 ग्राम लाइम स्टोन की जरूरत है। ये तो आप लोगों को अभी तक समझ में आ ही गया होगा। अब हम लोगों को ये 56 ग्राम के जगह पे कितना चाहिए, 50 केजी चाहिए। 50 केजी का मतलब हम लोगों को चाहिए 50,000 ग्राम चाहिए। क्लियर है? 50 केजी का मतलब 50,000 ग्राम चाहिए। तो 56 ग्राम तो हम लोगों को 100 ग्राम से मिल गया है, लेकिन 50,000 ग्राम कितने ग्राम से मिलेगा वो हम लोगों को पता करना है। अब इसको किस तरह से पता चले, पता करेंगे, तो इसको पता करने के लिए यूनिटरी मेथड या क्या हम लोग कहते थे, जो मैथ में हम लोगों ने पढ़ा था, शायद यूनिटरी मेथड था, उसमें हम लोग क्या करते हैं, करते थे कि अगर एक पेन का दाम दस रुपए है तो बीस पेन का दाम कितना होगा, इस तरह से हम लोग निकालते थे ना। बस वही सेम चीज यहाँ पे हम लोग अप्लाई करेंगे और क्वेश्चन हम लोगों का आराम से सॉल्व हो जाएगा। यहाँ तक जो हम लोगों ने किया तो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट तक हम लोगों का काम यहाँ पे हो गया है, ठीक है। अब हम लोगों को ज्यादा काम नहीं करना होगा। देखिए सिंपली ये करना होगा कि 56 ग्राम के लिए हम लोगों को कितना चाहिए, 56 ग्राम के लिए हम लोगों को 100 ग्राम चाहिए, ठीक है। इसको आप लोग अच्छे से स्टेटमेंट में लिखिएगा। Four sixty, four fifty six gram quick lime हम लोगों को कितना का जरूरत है, 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट का जरूरत है, ओके। अब नेक्स्ट हम स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में करेंगे कि फोर कितना हम लोगों को चाहिए, वन ग्राम सबसे पहले लिख लेते हैं, जिस तरह से यूनिटरी मेथड में हम लोग सॉल्व करते थे। तो एक ग्राम के लिए हम लोगों को कितना चाहिए, एक ग्राम के लिए हम लोगों को हंड्रेड बाई फिफ्टी सिक्स ग्राम क्या चाहिए, सी ए सी ओ थ्री चाहिए, ठीक है। तो hundred by fifty six gram C A C O three चाहिए। अगर हम लोगों को पचास हजार क्विक लाइम चाहिए, पचास हजार ग्राम क्विक लाइम चाहिए, तो उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे सिंपली कि पचास हजार क्विक लाइम के लिए हम लोगों को सिंपली इसको पचास हजार से मल्टीप्लाई कर देना होगा। इसी तरह से ना हम लोग करते थे, पचास हजार यहाँ पूरा लिख दें, पचास हजार। अब यहाँ पे क्या करना होगा हम लोगों को, सिंपली यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देना होगा हंड्रेड बाई फिफ्टी सिक्स ग्राम से, और ये क्या हो जाएगा सी ए सी ओ थ्री। यहाँ तक समझ में आ गया। यहाँ तक आप लोगों ने नोट डाउन भी कर ही लिया होगा अपने कॉपी में, नहीं किया तो वीडियो को आप रिवाइंड करके नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पे मैं इरेज कर रहा हूँ। अब इसको हम लोग लेकर आते हैं इस जगह पे, ठीक है। क्या होगा अब ये, अब यहाँ पे इसको सॉल्व करना होगा कि क्या है, फिफ्टी थाउजेंड है एंड इंटू क्या करेंगे हम लोग, हंड्रेड डिवाइडेड बाई फिफ्टी सिक्स कर रहे हैं, यही कर रहे हैं ना यहाँ पे। जब आप इसको अच्छे से सॉल्व कीजिएगा पूरी तरीके से, जब इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आपके पास क्या सोल्यूशन निकलेगा, यहाँ से आप लोगों को ये सोल्यूशन मिल जाएगा कि दिस इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा eight nine two eight five point seven one gram, ठीक है। ये आप लोगों का यहाँ से जब सॉल्व कीजिएगा, आप कैलकुलेटर वगैरह में सॉल्व करके देख लीजिए, या फिर आप अपने से खुद से सॉल्व कर सकते हैं। इसको सॉल्व कीजिएगा तो आप लोगों के पास क्या आ जाएगा, सॉल्व करने के बाद आप लोगों के पास यहाँ पे ये पूरा आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसको क्या करना है, ये ग्राम में था और ग्राम से हम लोगों को अब किस में कन्वर्ट कर देना चाहिए, इसको केजी में कन्वर्ट कर देना चाहिए ताकि ये आसान हो जाए। तो केजी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, डिवाइडेड बाई थाउजेंड। जब डिवाइडेड बाई थाउजेंड करेंगे तो ये हो जाएगा eighty nine point two eight, ये फाइव और ये सेवन है, तो यहाँ पे आके सेवन जो है वो क्या है, फाइव से बड़ा है, यानी कि हमारा फाइव से बड़ा है तो ये किसके नियर में आता है, ये आता है हमारा टेन के नियर में, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव के जगह पे हम लोग यहाँ पे सिक्स लिख देंगे। तो क्या हो गया हमारा, ये जो हम लोगों को लगेगा सी एस सी ओ थ्री यानी कि लाइम स्टोन कितना लगेगा हम लोगों को, 89.286 केजी लाइम स्टोन हम लोगों को जरूरत पड़ेगा। किस चीज के लिए, 50 किलो क्विक लाइम को प्रोड्यूस करने के लिए। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। समझ में आ गया, पहले इसका निकालेंगे फिर इसका निकालेंगे, जो भी यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम लोगों ने निकाल लिया, उसके बाद जो भी हम लोगों से पूछा यहाँ निकालेंगे। अब यूनिटरी मेथड को यहाँ पे अप्लाई करेंगे, कितना ग्राम के लिए इतना चाहिए तो वन ग्राम के लिए कितना लगेगा, और फिर जितना पूछेगा उतना ग्राम के लिए हम लोगों को कितना लगेगा। जब आ जाएगा उसको सिंपली हम लोग सॉल्व करके आंसर यहाँ पे लिख देंगे। ये चैप्टर बहुत ही ईजी है अगर आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया तो, और अगर आप लोगों ने पार्ट वन इसका देख लिया तो आपके लिए ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा ईजी हो जाएगा। अब हम लोग अपने बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में हम लोगों से क्या पूछा है, इस क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा है कि how many gram of hydrogen will be produced when 130.8 gram of zinc is allowed to react with dilute sulphuric acid. मतलब ये हुआ कि कितना ग्राम हम लोगों को हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा, कितना ग्राम हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा जब 130.8 ग्राम जिंक को हम लोग क्या करेंगे, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाएंगे। क्वेश्चन ये क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब हम लोगों का जो पहला स्टेप है वो ये है कि इसमें कौन-कौन सा केमिकल के बारे में हम लोगों को बोला जा रहा है, उसके बारे में हम लोग सबसे पहले क्या करें, नोट डाउन कर लें। तो सबसे पहले हाइड्रोजन के बारे में बोला जा रहा है तो हम लोगों को पता ही है हाइड्रोजन क्या होता है, तो उसको रहने देते हैं। नेक्स्ट हम लोगों से बोला जा रहा है जिंक के बारे में, तो जिंक भी हम लोगों को पता ही है क्या है। उसके बाद हम लोगों से पूछा जा रहा है यहाँ पे क्या, सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में। तो सल्फ्यूरिक एसिड हम लोगों ने लास्ट वाले चैप्टर में पढ़ा था कि H two S O four को हम लोग क्या कहते हैं, H two S O four को हम लोग कहते हैं सल्फ्यूरिक एसिड। ये हम लोगों ने लास्ट वाले वीडियो में ऑलरेडी पढ़ लिया, सॉरी फर्स्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया था। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि हम लोग इसका केमिकल इक्वेशन को किस तरह से फ्रेम करेंगे, क्योंकि जैसे ही केमिकल इक्वेशन फ्रेम करें तो हमारा आधा से ज़्यादा काम वहीं पे सॉल्व हो गया, आधा से ज़्यादा क्वेश्चन हम लोगों का वहीं पे जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को गौर से आप देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि इस तरह से इसका इक्वेशन जो है वो फ्रेम होगा। क्वेश्चन ने बोला है how many gram of hydrogen will be produced, यानी कि ये प्रोड्यूस हो रहा है, इसका मतलब कि रिएक्शन के बाद ये आएगा, रिएक्शन से पहले हाइड्रोजन का काम नहीं है, रिएक्शन के बाद हमारा हाइड्रोजन का काम आएगा। तो hydrogen will be produced when 130.8 gram of zinc is allowed to react with dilute sulphuric acid. मतलब जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड को एक दूसरे के साथ यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, एक दूसरे के साथ रिएक्ट करा रहे हैं, सिंपल एज इट इज. तो यहाँ पे क्या करेंगे कि हम लोग जिंक को यहाँ पे जिंक को किसके साथ रिएक्ट करवा देंगे, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ जिंक को रिएक्ट करवा देंगे। तो जिंक का हम लोगों को पता है कि Z होता है, तो Zn और प्लस सल्फ्यूरिक एसिड क्या है हमारा, सल्फ्यूरिक एसिड है H two S O four, H two S O four, ठीक है, इज इक्वल टू। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, जो क्वेश्चन में बोला कि zinc is allowed to react with dilute sulphuric acid, तो जिंक को हम लोगों ने क्या किया, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ यहाँ पे रिएक्ट कर दिया। उम्मीद है कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पा रहा हूँ। तो जब इन दोनों को यहाँ पे रिएक्ट कर दिए हम लोग, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, बोल रहा है कि हाइड्रोजन कितना प्रोड्यूस होगा। इसका मतलब कि जब ये दोनों एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या होगा, हाइड्रोजन यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है, तभी ना हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा हमारा। तो जब ये दोनों रिएक्शन करते करेगा तो क्या होगा कि जिंक और यहाँ पे जो यहाँ पे जो ये बच गया है हमारा SO4, वो दोनों एक साथ क्या करेगा, कंबाइन होके एक साथ यहाँ पे एक इक्वेशन यहाँ पे एक बना बोले तो केमिकल बना लेगा, ठीक है। ये दोनों कंबाइन करके अलग हो जाएगा, दैट मींस कि हमारा ZnSO4 अलग हो जाएगा। और जब ये दोनों अलग हो गया तो हम लोगों के पास क्या बचा, हम लोगों के पास H2 बचा सिर्फ, ठीक है। इसको एक और अच्छी तरीके से अगर आप लोगों को समझाऊं तो देखिए हम लोगों को क्या बोला है कि hydrogen will be produce, that means कि कुछ ना कुछ यहाँ पे हाइड्रोजन प्रोड्यूस हो रहा है, क्लियर है। अब बच गया कि इस वाले स्पेस में क्या भरेंगे, ठीक है, हाइड्रोजन प्रोड्यूस हो रहा है तो इसीलिए हाइड्रोजन को हम लोगों ने पहले लिख लिया। अब जो जो चीज यहाँ पे बच रहा है सबको यहाँ पे पुट कर दे रहे हैं सिंपली। तो Zn बच रहा है और SO4 बच रहा है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, Zn और SO4 कर देंगे, ठीक है। ये जो है सिर्फ इस वाले इक्वेशन के लिए होगा अप्लाई, क्योंकि अलग-अलग इक्वेशन में अलग-अलग टाइप का हो सकता है। हो सकता है आपका यहाँ पे जो है वो तीन तरह का अलग-अलग यहाँ पे बन जाए, जैसे ZnSO4 बना, H2 बना, यहाँ पे कुछ और भी बन सकता है, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन को, इस वाले इक्वेशन को हम लोग सॉल्व करने के लिए क्या किया यहाँ पे कि बोला था हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा, तो हाइड्रोजन को यहाँ पे रखें और उसके बाद जो लेफ्ट था उसको यहाँ पे रख दिए, क्योंकि हम लोगों को left hand side is equal to right hand side करना पड़ेगा। अब सिंपली हम लोग मूव करते हैं कहाँ, इसको सॉल्व करने के बाद। तो क्या करना है यहाँ पे, Zn, Zn का यहाँ पे क्या दिया हुआ हम लोगों को, Zn का दिया हुआ है 65.4 ग्राम ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए कि 65.4 ग्राम जब Zn हमारा यानी कि जिंक जब रिएक्ट कर रहा है किसके साथ, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तो हाइड्रोजन हमारा कितना प्रोड्यूस हो रहा है, हाइड्रोजन हमारा यहाँ पे 2 ग्राम प्रोड्यूस हो रहा है। बात समझ में आ रहा है। तो क्या हो रहा है यहाँ पे कि 65.4 ग्राम के लिए 2 ग्राम यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा हाइड्रोजन प्रोड्यूस हो रहा है। और यहाँ पे क्या बोला है कि अगर 130 ग्राम, सॉरी 130.8 ग्राम अगर जिंक को रिएक्ट करेंगे तो कितना होगा। वापिस से वही यूनिटरी मेथड को अप्लाई करेंगे कि four four, sixty five point four gram zinc, zinc कितना हमारा ये प्रोड्यूस हुआ है, ये प्रोड्यूस हुआ है 2 ग्राम, ठीक है, 2 ग्राम H2 हमारा प्रोड्यूस हुआ है, क्लियर है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जिस तरह से यूनिटरी मेथड करते थे कि 1 ग्राम अगर जिंक से, अब 1 ग्राम जिंक से हमारा कितना प्रोड्यूस होगा, तो 1 ग्राम जिंक से हमारा 2 डिवाइडेड बाई 65.4 ग्राम यहाँ पे हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा। यहाँ तक तो क्लियर है। अब हम लोगों को क्या लिखना होगा, 1 के बाद, 1 के बाद लिखना होगा जितना हम लोगों को चाहिए। कितना चाहिए, 130 पॉइंट, मतलब एक सौ तीस पॉइंट एट ग्राम हम लोगों को यहाँ पे चाहिए, चाहिए ना। तो एट ग्राम करके क्या करेंगे, सिंपली यूनिटरी मेथड में जैसे इसको इंटू कर देते थे इसके साथ, वैसे क्या करेंगे यहाँ पे भी इंटू कर देंगे। तो इंटू क्या हो गया, 130.8 हो गया। यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया है, आप लोगों ने यहाँ तक नोट डाउन भी कर ही लिया होगा। अब इसको हम लोग इधर लाकर, इस तरफ लाकर हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। इससे पहले हम लोग क्या करते हैं, ये वाला इक्वेशन आप लोग एक बार नोट डाउन कर लीजिए जल्दी से। ओके, अब इसको हम इरेज करते हैं। इरेज करने के बाद क्या करते हैं, यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या आया यहाँ पे, यहाँ पे हमारा आया कि टू डिवाइडेड बाई कितना हो गया, सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर था, तो जीरो पॉइंट को हटाएं, ऊपर में एक जीरो आ गया, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। इंटू कर देंगे, किससे इंटू करेंगे, वन थर्टी पॉइंट को हटाएंगे, पॉइंट को हटाएंगे तो नीचे एक टेन आ जाएगा। ये भी आप लोगों को समझ में आ गया। ये और ये कट गया, डिवाइडेड इज इक्वल टू, जब आप इसको पूरी तरीके से अच्छे से यहाँ पे सॉल्व कर लीजिएगा तब आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा सिर्फ और सिर्फ फोर ग्राम मिलेगा। ठीक है, इसको जब आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, फोर ग्राम मिलेगा। किस तरह से मिलेगा अगर वो भी चाहते हो तो देखिए मैं बता दे रहा हूँ। इसको जब आप इससे काटिएगा तो टू टाइम्स में कट जाएगा, फोर टू जा एट हो गया और फाइव, फाइव टू जा कितना, टेन का जीरो हाथ मेरा वन और सिक्स टू जा ट्वेल्व और एक थर्टीन हमारा हो गया। तो टू टू जा कितना आया, फोर ग्राम। तो फोर ग्राम ऑफ क्या हो गया हमारा, four gram of H two यहाँ पे प्रोड्यूस हो गया। क्लियर है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर 130.8 ग्राम को, 8 ग्राम जिंक को अगर सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे तो 4 ग्राम हाइड्रोजन हमारा प्रोड्यूस हो जाएगा। अब आंसर में आप लिखिएगा, so the amount of hydrogen will be, the amount of hydrogen produced will be, यहां पे मैं लिख ले रहा हूं, सो द, ये लिखना बहुत जरूरी है, अगर आपको ये क्वेश्चन पूछा जाए तो ये लिखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो ये क्या लिखेगा, so the amount of, so the amount of, amount of hydrogen produced, hydrogen, hydrogen produced, produced, produced क्या होगा, will be four gram, will be four gram, ठीक है, will be four gram, okay. तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। उम्मीद है कि ये दो क्वेश्चन से आप लोगों को समझ में आ गया होगा, बेसिक कॉन्सेप्ट पता चल गया होगा कि किस तरह से आप इस चैप्टर में क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो हम लोगों का फिर से क्या होगा, क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, लेकिन उसमें कुछ थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन होगा, जिससे आपका क्या होगा, दूसरे टाइप का क्वेश्चन भी आप आराम से सॉल्व कर पाएंगे। उम्मीद है आपको वीडियो में कुछ ना कुछ नॉलेज मिला होगा इस चैप्टर के रिगार्डिंग। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो आपकी दोस्तों की हेल्प कर सकता है तो तुरंत इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचा दें। आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thank you.